नवरात्र यानी शक्ति की उपासना का पर्व। नवरात्र वर्ष में दो बार आते हैं, चैत्र नवरात्र और शारदीय नवरात्र। इन नौ दिनों में माँ के नौ रूपों की उपासना की जाती है। हिंदू धर्म के अनुसार यह मान्यता है कि जहां जहां पर सती देवी के शरीर के अंग गिरे हैं वहां वहां शक्तिपीठों की स्थापना की गई है। यह शक्तिपीठ पूरे भारतीय उपमहाद्वीप पर फैले हुए हैं। उन्हीं शक्तिपीठों में से एक है नगरी उज्जैन में स्थित गढ़कालिका धाम, जहां महाकवि और नाटककार कालिदास को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। माँ शक्ति जो यहाँ गढ़कालिका के रूप में विराजमान है, कहा जाता है कि संस्कृत के महान कवि कालिदास को माँ गढ़कालिका के आशीर्वाद से ही ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ऐसी मान्यता है कि प्रारंभिक जीवन में कालिदास अनपढ़ और मूर्ख थे। कालिदास के एक बार एक पेड़ को जिस पर डाली पर बैठे थे उसी को काट रहे थे। इस घटना पर उनकी पत्नी विद्योत्तमा ने उन्हें ऐसी फटकार लगाई जिसके फलस्वरूप तपस्या कर महामूर्ख की श्रेणी में आने वाले कालिदास ने गढ़कालिका देवी की उपासना कर महाकवि कालिदास बन गए। उज्जैन में स्थित गढ़कालिका देवी का मंदिर आज के नगर में प्राचीन अवंतिका नगरी क्षेत्र में है। कवि कालिदास गढ़कालिका देवी के उपासक थे। इस प्राचीन मंदिर का सम्राट हर्षवर्धन द्वारा जीर्णोद्धार कराने का उल्लेख मिलता है। गढ़कालिका के मंदिर में मां कालिका के दर्शन के लिए रोज हजारों भक्तों की भीड़ जुटती है। तांत्रिकों की देवी कालिका के इस चमत्कारी मंदिर की प्राचीनता के विषय में कोई नहीं जानता। फिर भी माना जाता है कि इसकी स्थापना महाभारत काल में हुई थी, लेकिन मूर्ति सतयुग के काल की है। बाद में यह प्राचीन मंदिर का जीर्णोद्धार सम्राट हर्षवर्धन द्वारा किए जाने का उल्लेख मिलता है। वहीं स्टेट कॉल में ग्वालियर के महाराजा ने इसका पुनर्निर्माण करवाया था। इन दिनों नवरात्र के चलते माता का विशेष नौ दिनों तक अलग अलग स्वरूपों में श्रृंगार किया जा रहा है। बड़ी संख्या में श्रद्धालु माता के दर्शन करने के लिए पहुंच रहे हैं।
कालिदास की आराध्य देवी है। यहाँ पे नौ वर्ष नवरात्र में नए दिन विशेष श्रृंगार किए जाते हैं। महंत करिश्मा नाथ जी के द्वारा सभी श्रृंगार का आयोजन किया जाता है। दूर दूर से भक्त आते हैं और सबकी मनोकामना वहाँ पूर्ण करती है।
किस प्रकार की उपासना करती है लोगों को?
जिसकी जैसी श्रद्धा होती है उस प्रकार के यहाँ पर उपासना करते हैं। कोई व्रत रखता है, कोई नियम, कोई माँ को किस प्रकार से किस प्रकार का भोग लगाता है, सभी के अपने अपने नियम, अपने अपने लागू हैं।
क्या नाम है आपका?
आयुष पुरी गोस्वामी।